नमस्कार, आपका स्वागत है मेरे चैनल इस्पिच्वल स्पार्कल में, जहां मेरा प्यास रहता हाई कि मैं आपको अपनी संस्क्रती धर्व और तेवहारों से जुड़ी जानकारी आप तक पहुंचा सुआ। साथ ही साथ ये भी प्रयास रहता है कि ये जनकारी सेरल और सहज भासा में हो और साथ ही साथ विशस्निय भी हो जिसके लिए मैं संदर्व लेती हूँ अपने वेदों का पुरानों का और धार्मिक ग्रंतों का तो चलिए बढ़ते हैं अपने विशाई की ओर नमस्कारम जो हमारे साथ नहीं है वो हमारे भीतर है क्या हम उनकी म्रित के बाद उन्हें भूल जाएं कते नहीं तो आज जानते हैं कि श्राद का साब्दिकर्द क्या है श्राद यानी स्रद्ध से जो अंजली दी जाते हैं उसे श्राद कहते हैं पुर्वजों के रिण से मुक्त होने के लिए श्राद कर्म पूर्ण स्रद्ध से करना चाहिए श्राद कर्म ना करने से प्रित रिण से मुक्त नहीं म करते हैं उन पर पित्रदेव यानी पुरोज प्रसंद रहते हैं और जीवन में सुख सम्रति का आसिरवात देते हैं अब आएए जानते हैं कि 2023 में श्राथ पच्च की सुरुवात कब से हैं इस वर्स 29 सितंबर 2023 से 14 अक्टूबर 2023 तक साथ पच रहेंगे इस बात का ध्यान रखें कि सभी पुरोजों की मृत्यति के दिन ही उनका श्राथ कर किया जाना चाहिए परन्तु सभी मृत्य पिस्त्री जात्कों का श्राथ नौमी को संपन करना चाहिए जिसे मात्र नौमी कहते हैं जो 7 अक्टू का श्राथ जिनकी पुन तिथी आपको याद नहीं है जैसे परिवार में कोई और पूर्वच जैसे ताउजी दादा जी उनका श्राथ सर्वपृत अमस्या को करना चाहिए जो की 14 अक्टूबर 2023 को है आईए अब जानते हैं कि नान श्राथ क्या होता है अस्वनी सुक्लप कि प्रतिपदा तिथी को नान श्राथ कहा जाता है इसे आज अभी कहते हैं पुत्र के नाहोंने पर पुत्री भी अपने पिता का श़ाथ दोहत्रे यानि नाती के द्वारा करासकती है इसे ही जैस्वने पूरोजय को भेण रहा और उनका आशिवाद हमेशा हमारे साथ रहता है। धन्वाद।